नमस्ते रोस्तो वेल्डम बैक तो मैं चैनल तो किया जब भी आप डांस करते हैं तो अक्सर ऐसा होता है कि आप डांस करते कर तो अपनी स्टैप्स को भूल जाते हैं और लाग सोचने के बाद भी स्टैप्स याद नहीं आती तो विश्वार कीजिए आज की वीडियो देखन जब खतर करेंगे तो वहीं से दूसी स्टैप स्टार्ट हो जाएगी ताकि आप एक भी स्टैप भूले ना और सारी स्टैप बहुत अच्छे से याद रख पाएं ठीक है तो चलिए पहली स्टैप देखते हैं जब भी कोई गाना स्टार्ट होता है तो सबसे पहले म्यूज करना है अंगूठे को मुठी बन रहेगी अंगूठा खुलेगा और शुल्टर को टच करेगा वान यह नहीं पर रहेगा दूसरे हाथ से रिपीट करेंगे टू थ्री फोर फाइल सिक्स ठीक है बैक से स्टार्ट कर रही है तो फ्रेंट पे किस तरीके चाहेंगे पहले मैं बैक पर बताथे हों आपको यहां पर हैं आपने स्टेक किया वान तू सुर्ड़ मॉटा अब सामने किस तरीक से आएगे वा बाहर टू सुर्टर फूर पैर चलेंगे वान दूतीो थ्री फोर और शोल्डर अब डाउं होगे यह रिवान टू ठीक है टे कसिता करदे है यहां है हम 1 2 3 4 5 6 7 8 हमारी पहरी step यहां पे खतम हुई हमारी second step यहीं से start होगी ठीक है यह shoulder पे हाते अपने दोनों हातो को move करते हुए हम एक direction में ले जाएंगे जैसे मैं right की तरफ ले गई चाहे तो left की तरफ भी ले जा सकते है पहले हाते ही लिए दोनों हातो की बाहर की तरफ होगी और हमें flip करना है हातो को 1 2 3 4 अगर मैं पहले right की तरफ ले गई हूँ अपने हातो को तो मैं left की तरफ पहले पेर चलाऊंगी अगर मैं left की तरफ ले जाती तो मैं right की तरफ चलूगी ठीक है इस तरीके से यह है पेर आपको किस तरीके से चलाने है 1 2 3 4 ओके तो एक बाद counting के साथ करते हैं यहां है हम 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 थर्ड चो स्टेप है वो यही से स्टार्ट होगी हाथ हमारी यह है ठीक है 1 2 अब अपनी जगा पर ही खड़े रहना है मूव नहीं करना है बस कमर चलानी है और हाथो को फिलिप करते हुए उपर ले जाना है ठीक है 1 2 3 4 5 6 अब दूसरे डारेक्शन में हम हाथो को इस तरीके से आपोजेट कर देंगे और नीचे लाएंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 से 1 2 यहां से मूव करते हुए दूसरी तरफ ले जाएंगे एक तरफ से उपर ले जाएंगे और दूसरी तरफ से नीच लाएंगे हाथो को ठीक है तो एक बार काउंटिंग के साथ करते हैं यहां खे हम 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 अब बारी है फूर्थ स्टर की थर्ड हमने यहापे खतम किया अपके इन तोनुँ हाथो को इस तरीके से फिल्प कर देंगे 1 यहां से घुमाते हुए यह फिल्प किया हाथ को और साथ में घुमेंगे हाथों के और यह शोडर भी ठीक है देखें यह है हाथों को देखें घुमाया मैंने और यह घुमाते हुए उपर वाला हाथ घुम के नीचे और नीचे वाला हाथ घुम के शोडर भी ठीक है छोटी वाली उंगली शोडर को टच करेगी और बाकी उंगलियों का पॉश्चर रहेगा इस तरीके से खुला हुआ, ठीक है, ये, one, same, अब हम दूसरी तरफ से करेंगे, ये हाथ, और घुमाया, उपर वाला हाथ, नीचे और नीचे वाला हाथ, शोल्डर पे, two, इतना समझ में आ गया, तो चले एक बार काउंटिंग के सास करते हैं, यहाँ के हाँ, one, two, three, four, five, six, seven, अब हम अपनी फिफ्ट स्टेप यही से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, आपने दूनों हाथ को इस तरीके से क्रॉस करेंगे, सामने लाखे, one, open, two, three, four, five, six, same, घूम जाएंगे, और दूसरी तरफ से यह स्टेप को repeat करेंगे, हमने यहाँ आगे से, नीचे से स्टार्ट किया था स्टार्ट, अब जब पीछे टर्न करेंगे, तो उपर से ले जाएंगे, ठीक है, क्योंकि यह वाला हाथ हमारा उपर था, one, two, three, four, five, six, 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 हमने यहाँ पे खतम किया, बैक पे, six, इसके बाद अपने एक हाथ को कमर पे ले जाएंगे, और दूसरा वाला हाथ फ्री छोड़ देंगे, ताकि स्टैप कर सके, यहाँ से मूव करते हुए, one, two, कमर की साइट से घुमाते हुए आपको शोल्डर पे हाथ रहना है, छोटी वाली फिंगर और बाकी फिंगर इस तरीके से ओपन न लेंगी, तीक है, इस तरीके से हाथों का पॉस्चर रहेगा, छोटी वाली फिंगर आपको शोल्डर पे टैच करनी है, one, two, three, four, इस तरीके से आप सामने आजाएंगे और आपका step हो जाएगा पूरा complete, तो एक बार counting के साथ करते हैं, one, two, three, four, और एक round के साथ आपका dance होता है complete, ठीक है, तो चलिए एक बार सारी steps को दुबारा से revise कर लेते हैं, ताकि आपको याद करने में असल, तो चलिए back से start करते हैं, ठीक है, one two, three, four, one, two, second step यही से start किया था, one, two, three, four, five, six, seven, eight, third step, one, two, three, four, five, six, one, two, three, four, five, six, fourth step, round, one, two, three, तीक है, fifth step, one, two, three, four, five, six, seven, eight, sixth step, one, two, three, four, five, six, तो टोई लांता है, टो टोउ को बार सनावे को न हर पतार सक्तारास तोई रार तो यह थाज कर रिटोरिया लाइशा करते हूं आपको आज की वीडियो अच्वी लगी होगी तो वीडियो को लाइश शेयर करना बिल्कुल मत भूलेगा और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजेगा क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे यूस्पुल टोरियल लाती रहती हूं जिसको आप देखकर बहुत आसानी से डाज सीख सकते हैं तो प्रैक्टिस करते रहिए नेट्स वीडियो में मिलते हैं बाई